हेलो एवरीवन, सो कैसे हैं आप सब। आज हम बात करने वाले हैं ip university की तीन बड़ी अपडेट्स के बारे में। तो पहली अपडेट तो उन स्टूडेंट्स के लिए जिनका अभी आंसर की रिलीज हुआ था और आने के बाद कब गायब हो गया पता ही नहीं चला। और आज की डेट में स्टूडेंट जब मेरे पास मैसेज करते हैं सर हमारा रिस्पॉन्स की कहाँ मिलेगा, आंसर कहाँ मिलेगा, तो मैं आप लोगों को बता दूँ कि यार आंसर की आके भी जा चुकी है और ग्रेवेंसेस का भी जो पोर्टल है वो ऑलमोस्ट क्लोज हो चुका है। That means कि आप लोगों का रिजल्ट बहुत ही जल्दी डिक्लेयर होने वाला है। तो आप लोग परेशान मत होइए और ये चीज़ बिल्कुल भी मत पूछिए कमेंट सेक्शन के अंदर कि मैं अपने आंसर की कैसे चेक करूं, क्योंकि वो अब जाके वो सॉरी आके जा चुकी है। अब देखते हैं नेशनल लेवल स्टूडेंट्स की अपडेट, जिनके लिए आप लोगों का जो रिजल्ट का अनाउंसमेंट हो रहा था, फर्स्ट राउंड का जो रिजल्ट है ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून को डिक्लेयर करा जाएगा। तो जिनकी चॉइस फिलिंग कंप्लीट हो चुकी है, तो Online Counselling का रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका था for the course MBA CAT के बेसिस पर जो अप्लाई करने वाले हैं इंटीग्रेटेड लॉ के लिए और बीटेक कोर्स के लिए, जिनका जब रिजल्ट है आप लोगों का ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जून को रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। और इसके अलावा जो स्टूडेंट मास्टर्स कोर्स में अप्लाई कर चुके हैं, जिनका एंट्रेंस एग्जाम का रिजल्ट आ चुका है, सीआरएल आप लोगों को मिल चुका है, अपना सीएमएल मिल चुका है आप लोगों को, तो आप लोगों का जो Online Counselling का प्रोसेस है तेईस तारीख तक चलने वाला है। उन्नीस तारीख को आप लोगों का Online Counselling का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाएगा। तो उन्नीस से तेईस के बीच में आप लोग उसके लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और बाकी आगे आने वाले टाइम में आप लोगों का ऑनलाइन वेरिफिकेशन भी होगा इक्कीस से छब्बीस के बीच में। Then उसके बाद चॉइस फिलिंग का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा तेईस से लेकर छब्बीस तारीख के बीच में। तो हर एक कोर्स का अलग अलग होता है। जो जिन स्टूडेंट्स का अभी फाइनल रिजल्ट नहीं आया है उन स्टूडेंट्स के भी Online Counselling का प्रोसेस चलेगा, तो तब भी मैं आप लोगों को अपडेट दे दूंगा कि कब आप लोगों का काउंसलिंग का प्रोसेस रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो रहा है। तो ये थी तीन इंपॉर्टेंट अपडेट्स जो आप लोगों को काफ़ी यूजफुल लगी होंगी। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye, take care, thank you so much.